उत्तराखण्ड वासियों नमस्कार, जय हिंद। आज आपकी चुनी हुई सरकार के तीन वर्ष पूरे हो रहे हैं और इन तीन वर्षों में आपने जो सहयोग सरकार का किया, हमारा प्रोत्साहन बढ़ाया, उसके लिए मैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और आप सबको तीन वर्ष पूर्ण होने की बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। मित्रों, इन तीन वर्षों में हमने राज्य को भ्रष्टाचार मुक्त सरकार दिया, जो हमने आपसे वायदा किया था। हमने इन तीन वर्षों में विकास के तमाम उन आयामों को छुआ छुआ जो आप चाहते थे, चाहे सड़कों का निर्माण हो, स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, शिक्षा के क्षेत्र में हो, या रेल की यात्रा के संबंध में हो। रेल लाइन हम लोग चाहते थे कि दूरस्थ क्षेत्रों तक रेल की लाइन जाए, उसको दे पाने में हम सफल हुए हैं। हवाई सुविधाएं दे पाने में हम सफल हुए हैं और अटल आयुष्मान उत्तराखंड जैसी योजना जिसमें हमने पूरे उत्तराखंड के सभी परिवारों को, चाहे वो कर्मचारी हैं, चाहे जन सामान्य हैं, व्यापारी हैं, उन सबको एक पाँच लाख रुपए सालाना स्वास्थ्य की कवरेज हमने आज राज्यवासियों को दी है। मैं आज आपको जब तीन वर्ष सरकार के पूरे हो रहे हैं, मैं आप सबसे ये भी वायदा करता हूं कि हमने जो भी वायदे आपसे किए हैं वो वायदों को हम पूरा करेंगे। गैरसैंण को हमने ग्रीष्मकालीन राजधानी के रूप में घोषित किया है। ये आपकी भावनाएं थी, आपकी इच्छाएं थी, जो चार मार्च को जब हमने इसका निर्णय लिया विधानसभा के अंदर, जब मैंने एक घोषणा की कि हम गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित करते हैं, तो आपने उस पर जो सकारात्मक अपनी प्रतिक्रिया दी, प्रदेशवासियों ने चारों तरफ से जिस तरह से उसका समर्थन किया, प्रदेश से बाहर जो उत्तराखंड के लोग रह रहे हैं और जो भारत से बाहर रह रहे हैं, तमाम लोगों की प्रतिक्रियाएं हमको मिली। ये जन भावनाओं का प्रगटीकरण था और इसलिए मैं आज आपसे ये भी वायदा करता हूं कि जो ग्रीष्मकालीन राजधानी की हमने घोषणा की है, कई बार लोग इस पर प्रश्न भी उठाते हैं, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि ये राजनीतिक घोषणा नहीं है। हम दूरस्थ क्षेत्रों के विकास के प्रति, जिसके लिए उत्तराखंड राज्य की स्थापना की गई, उसके प्रति मैं अपनी प्रतिबद्धता दोहराता हूं। एक बार फिर आपको एक सूचना के साथ एक सतर्कता का भी संदेश देना चाहूंगा कि आज पूरा देश और दुनिया कोरोना वायरस से ग्रस्त है, उसके संक्रमण से ग्रस्त है और इसमें समाधान केवल बचाव है, सतर्कता है। हम घर से जितना भी कम हो सकता है, हम घर से कम से कम निकलें, एक दूसरे के स्पर्श में हम ना आए, क्योंकि ये स्पर्श से बीमारी फैलती है। जब हम एक दूसरे के नज़दीक होते हैं उससे बीमारियां फैलती हैं। तो एक तो हम जितना कम से कम हो सके हम घर से बाहर कम से कम निकलें, कम से कम पंद्रह दिन हम अपने आप को अपने घर में ही अगर रखें, घर में ही हम रहें, तो मैं समझता हूं कि इस वायरस से हम बच सकते हैं। और हम ही नहीं बच सकते बल्कि हम समाज को भी बचा सकते हैं। ये भी मैं आपसे आज इस अवसर पर सतर्कता बरतने के लिए अपील करता हूं। एक बार आप सब लोग स्वस्थ रहें, सुदीर्घ जीवन आपका हो, ऐसी मेरी आप सबके लिए कामना है। जय हिंद।